देखो छः नंबर क्वेश्चन देखो क्या कहता है कि किसी पेन का नगद मूल्य साठ रुपये है, किसी पेन को खरीदूंगा नगद साठ रुपये दे के आने हैं, परंतु वही पेन बीस रुपये नगद व अगले छः महीने के लिए आठ रुपये की छः समान किस्तों में खरीद सकते हैं, तो दर ज्ञात कीजिए। ठीक है ना, अगर पेन को नगद खरीद के लाऊंगा साठ रुपये का है, लेकिन बीस रुपये उसमें नगद दे के आने हैं, यानी कितने बचे, चालीस रुपये बचे। ठीक है, अब छः महीने तक मुझे आठ रुपये की किस्त देनी है, तो कितना हो जाएगा, आठ छिंग अड़तालीस। ये क्लियर हो गया। अब मैंने बीस रुपये तो उसे नगद दे दिए, तो मुझे जमा कितने करने थे लास्ट में, छः महीने में चालीस रुपये जमा करने थे, और मैं जमा कितना कर रहा हूँ, अड़तालीस रुपये जमा कर रहा हूँ, अड़तालीस रुपये जमा कर रहा हूँ, यानी मैं कितना ब्याज दे रहा हूँ उसे आठ रुपये, और यही क्या मेरा एस आई है। अब देखो कितने महीने तक जाना है मुझे, छः महीने तक जाना है। अब पहले महीने आता हूँ और मैं कितना आठ रुपये ब्याज के दे देता हूँ पहले महीने में, तो कितना बच गया यहाँ पे, चालीस में से आठ घटाओगे तो बत्तीस। फिर उसके बाद दूसरे महीने के अंत में मैं उसे आठ रुपये और देता हूँ, तो कितने बचेंगे, चौबीस बचेंगे। फिर तीसरे महीने के अंत में उसे आठ रुपये और दे देता हूँ, तो कितने बचेंगे, आ सोलह बचेंगे। फिर चौथे मंथ के मैं आठ रुपये फिर दे देता हूँ, आठ रुपये दूंगा तो फिर आठ बचेंगे। ठीक है, उसके बाद पाँचवें मंथ में फिर आठ रुपये दूंगा, ठीक है, तो कितने बचेंगे आ, आपके पाँचवें मंथ के मैं जब आठ रुपये दे दूंगा तो जीरो। ठीक है, और लास्ट में जो आ, आ, लिए एक दो तीन चार पाँच और छः, ये कंप्लीट हो गया, कंप्लीट हो गया। इसको जोड़ दो, कितना जो प्रिंसिपल बना वो देखो, चार और दो छः, छः और छः बारह, बारह और आठ कितना हो गया बीस, बीस की जीरो हासिल लगा दो, दो और चार छः, छः और तीन नौ, नौ और दो ग्यारह, ग्यारह और एक बारह, यानी एक सौ बीस हो गया, एक सौ बीस हो गया। यानी एक सौ बीस रुपये पर आर रेट ऑफ इंटरेस्ट से एक वर्ष के लिए। अब मैंने क्या किया था, ये जो छः महीने का है ना उसको टोटल कर दिया प्रिंसिपल को, टोटल बटे में सौ गुना में बारह बराबर कितना है ब्याज आपका आठ रुपये। एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट गया, बारह से बारह कट गया, तो आर बराबर कितना हो गया अस्सी परसेंट। यानी जो चार नंबर ऑप्शन है वो बिल्कुल आपका सही उत्तर है।